यदि आप गरीब परिवार में जन में हैं तो यह आपकी गलती नहीं है लेकिन यदि आप गरीब रहकर ही मर जाते हैं तो यह आपकी गलती है ऐसा कहना है इस दुनिया के सबसे अमीर इंसान बिल गेट्स का जो अपनी सची लगन और मेहनत के बल पर इस मुकाम पर आप पहुचे हैं कि अगर वो इस विश्व में अपना एक अलग देश बनाए तो भी वो दुनिया का सैंतिस्वा सबसे अमीर देश होगा बिल गेट्स प्रतेक दिन लगभग 102 करोन रुपए कमाते हैं और कहा जाता है कि बिल गेट्स अगर पुरी दुनिया में हर व्यक्ति को अपनी संपत्ति का बराबर बराबर रुपए बाटें तो हर एक के हिस्से में करीब 5000 रुपए आएंगे बिल गेट्स का वास्विक नाम विलियम हेंडरी गेट्स है इनका जन 28 अक्टूबर 1955 को वासिंग कटन के सियेटल में हुआ था बिल गेट्स के पिता विलियम एच गेट्स थे जो की एक मसहूर वकील हुआ करते थे उनके माता पिता उनके लिए लौ में कैरियर बनाने का स्वपन लेकर बैठे थे लेकिन बिल को बच्पन से ही कम्प्यूटर और उनकी प्रोग्रामिंग भासाओं में बहुत ज्यादा रुची थी उनकी प्रारंबिक सिच्छा लेकसाइड स्कूल में हुई लेकसाइड स्कूल में विद्यार्थियों को कम्प्यूटर सीखने और उसे और अधिक जानने के लिए स्कूल की तरब से कम्प्यूटर दे दिया गया जिससे बिल गेट्स की कम्प्यूटर में रुची और बढ़ने लगी बिल को कंप्यूटर सीखने से ज़्यादा यह जानने की रुची थी कि आखिर यह काम कैसे करता है कुछ साल कंप्यूटर के जानकारी होने के बाद उन्होंने 13 साल की उम्र में बेसिक कंप्यूटर की भासा में एक टिक टैक टो नाम का प्रोग्राम बनाया जो की एक तरह का गेम था इसमें खास बात यह थी कि कोई भी व्यक्ति उस गेम को कंप्यूटर के साथ खेज सकता था मतलब उस गेम को खेलने के लिए दो लोगों की आवैसकता नहीं थी इस्कूलिंग के समय ही बिल गेट्स की मुलाकात पॉल एलन से हुई जो उनसे दो साल सीनियर थे अपनी कंप्यूटर की मिलते धार्णाओं और विचारों के वज़़से वे दोनों अच्छे दोस्त बन गए जबकि दूसरी तरफ उनके स्वभाव बिल्कुल भी नहीं मिला करते थे पॉल एलन बहुत ही सर्मीले और सांथ स्वभाव के थे लेकिन बिल गेट्स उनके विप्रीत थोड़े चंचल स्वभाव के थे बिल्केट्स के स्कूल वालों ने उन्हें और उनके दोस्त एलन को कंप्यूटर लैब में जाने का रोग लगा दिया था क्योंकि वे दोनों अपने कंप्यूटर सीखने के वक्त के अलावा अपनी पढ़ाई छोड़कर सारा वक्त लैब में बिताते थे और computer के software के साथ छेड़ शाड़ किया करते थे बाद में दोनों को फिर से इस सर्थ पर lab में आने की इजाज़त मिल गई कि वे programs में error निकालेंगे इसी समय Gates ने एक और software program बनाया जो school के time table से ट्यूल में काम आता था सन 1970 में 15 साल की उम्र में ही Bill Gates और Allen ने मिलकर एक program बनाया जो कि सहर के traffic pattern पर नजर रखता था उन्हें इस program के लिए 20,000 डॉलर मिले जो इनकी पहली कमाई थी 1973 में वो लेकसाइड इसकूल से पास हुए उसके बाद Harvard University में उन्होंने admission ले लिया लेकिन बिल गेट्स ने 1975 में बीना graduation किये college छोड़ दी और अपने company की तरफ ध्यान देने लगे 26 नवंबर 1976 को उन्होंने Microsoft को एक company के तौर पर register किया और देखते ही देखते computer software की दुनिया में सर्वोच अस्थान प्राप्त कर लिया बिल गेट्स की संपत्ति में भी उनके बच्चों का कोई हक नहीं होगा बिल कहते हैं कि वो अपने बच्चों को अच्छी सिच्छा देंगे लेकिन कमाई के लिए उन्हें अपने रास्ते खुद निकालने होंगे गेट्स को बच्चपन से ही लोगों की मदद करना अच्छा लगता था और आज वो गरीबों वा जरूरत मंदों की मदद के लिए हर साल करोडों रुपया दान कर देते हैं गेट्स ने अपने जीवन में कभी हार नहीं मानी उनका हमेशा से ही यही मानना था कि गलतियां तो सभी से होती हैं लेकिन उन गलतियों को जो सुधारने का प्रियास करे वही जीवन में सफल हो पाता है आपका बहमूले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नई inspirational और motivational वीडियो के साथ आता हूँ दोस्तों अगर आप हमारे वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं दन्यवाद